हेलो फ्रेंड्स एक बाद फिर से सागत आपको कुल इंज यूट्यूब चैनल के अंदर दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं आपके फोन के एक घर जहां दोस्तों आज हम बनाने वाले फोन के लिए चार्चिंग डोक तो चलिए दोस्तों बिना देर करते हुए सबसे पहले सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपके पास अपने पीस को कट कर लेते हैं फटाफट से दोस्तों अभी हम अपने पीस को कट कर लिया है हमने यह देखिए दोस्तों और आप मैं बता दू आपको की मैं का से कट करता हमाट करने के लिए यह दोस्तों को प्रता नीजा कूप मिल जाएगी इसके बाद दोस्तों आपको इक अपना ऩौर नेकिको में 180 आपकी इस धालंन रहे दोस्तों को इस पर सीकर जोर तो यह चाहने हो चेवा बात नहीं कि मेरे पास दोई speaker नहीं कैसे बनेगा कोई भी speaker आप इसमें लगा सकते हैं जा आपके size से हिसाफ से बैठे आप इसमें असे लिए fit कर सकते हैं अब दोस्तों हम एक छोटा सा टुकडा लेंगे अब बोर्ड का और उसको ऐसे लगा के ट्रैंगल बना लेंगे अब दोस्तों इक पिस्टवी बोर्ड ले लेने आपको चिकना सर्फिस ले लेना है उसको रखके बनाने दोस्तों मतलब अपनी hot glue से hot glue इस तीनों जो ट्रेंगल बना थे इसके तीनों holes में hot glue को भर देंगे इसको मैंने यहां पर hot glue को भर दिया अब इसको हम सूखने का time देंगे थोड़ा क्योंकि और सूखने में कम से कम इसको 20-25 मिनिट लगेगा दोस्तों इसे अराम से रख दीजिएगा ज्यादा छेड़ेंगे तो प्रोब्लम हो जाएगी इसको सूखने के बाद दोस्तों हम इसे चिपका होगा तो थोड़ा पिछल से हीट करें दोस्तों इसे हेड्रायर से इस बार इस पर चुपका दी जो हटा होगे तो एकदम सही हो जाएगा दोस्तों जैसे हमने यहां पर कर लिया है इसे दूसरी साइड का भी हम बना लेंगे यह वाला जोड़ा अच्छे फिनिश का बना है यह दोनों बन जाने के बाद दोस्तों हम आएंगे अपने अगले पार लेते हैं यहां पर फैविकॉल यूज कर सकते हैं या कोई भी फैविकॉल थोड़ा सा बैटर चिपका देता है इनको वुड़ को इस पे काईड ओफ तो मैंने इसको इस टाइप से कट कर लिया है करने के बाद आप इस अंदर से निकाल के दोस्तों फोन में अटैच करके द लगाएगा क्योंकि फोन में अटैच करने से क्या होगा यह इसीली सही सैट बैठ जाएगा अपनी जगह पर जो भी इसका हिसाब होगा तो आपको बड़ी प्रोब्लम आने वाली है इसको सही बिठाने में इसलिए पहले फोन अटैच कर लेना फिर इसे लगाना और बाद म हुए या अधने पर होटिल रुजकों तो दोस्तों दोनों चीज़ आप यूज कर सकते हो इसके बाद दोस्तों मैं माइक्ट्रोफोन यूज कर रहा हूँ माइक्रोफोन और यह में कबशे जाएगा और यहां पर उस प्राइन यह जाएगा अभर जा आपे जो फेंशी और यहां पर दोस्तों जो मैंने इनको सीडिस में लगा दिया इसके बास दोस्तों जो मारे एरफोन की जो वायर होती है थोड़ी अलग टाइप की होती है इसको सोल्डर करने के लिए मैं आपके ट्रिक बदाता हूं सबसे पहले आप इसे रोल कर लिए रोल करने के बाद इस पर सोल्डरिंग पेस लगाके अपनी आयरन पर थोड़ा सा सोल्डर वायर लेके और फिर इनको स्टैप से बर्न किजिए दोस्तों तो आप देखेंगे इन आपको कलर ब्रिंट मिल जाएगा तो वहां पर सारी वायर कलर में लिख्यों है आप इजीली काम कर पाऊगे उसे दोस्तों यहां पर देखें दोस्तों मैंने अपने एंप्लिफार में जै कनेक्शन यहां पर कर दिये हैं माइक्रोफोन भी अटैच कर दिया है अब दोस्तो को मैं थोड़ा सा बैंड कर दूंगा दोस्तों ताकि यह जब उसके अंदर हम रखें अपने डोक के अंदर तो लाइट जो है अच्छी तरीके से फैल जाए इसके बाद दोस्तों जो में पार्ट आता है हमारी चार्जिंग केबल उसमें कट करना एंप्लिफायर की वायर होएगा ठीक है तो यह होने के बाद अब इसमें तो कट लगा लेंगे पोजिटी नेगिट और हमारे एंप्लिफायर को इसमें जोड़ देंगे दोस्तों सिंपल और यह जोड़ने के बाद हमारा जो प्रोजेक्ट के कनेक्शन जो हैं वो ओल्मोस्त कम्प्लीट हो गए है तो मेरे फ्रेंड्स मेरे मित्र मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर आपको इसमें कोई भी क्वेरी आती है कोई भी परिशानी आती है बनाने में तो मुझे आप कमेंट बोक्स में लिखिए इस प्रोजेक्ट को देखिए अपने सुजाओ बताईए अगर कोई भी परिश हवब्सोटी टेस के अट कographer क बार रह विए तो फ्रेंड्स हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं उसके लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों अगर आप वीडियो में नहीं है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्स्राइब कीजिए ताकि आने वाले टाइम में आपको इस इसी ऐसी वीडियो और मिलती रहें तब तक के लिए दोस्तों आप चार्जिंग डूपको इंज्वाइए कीजिए इतने में आपके लिए कोई नियो प्रजेक्ट्स होगा हूं तब तक के लिए बाई बाई फ्रेंड्स